Hello friends, आज हम इडली बनाने वाले हैं। इडली के batter कैसे तैयार किया जाता है, इसका trick हम आज शेयर करने वाले हैं। अगर आप ऐसे ही स्पंजी इडली बनाना चाहते हो तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर और लाइक कीजिए ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
मैं यहाँ पे एक बड़ा सा बर्तन लिया हूँ, उसमें हम एक गिलास और आधा गिलास चावल लिया हूँ, आधा गिलास उड़द दाल लिया हूँ। इसमें हम पानी डाल देंगे। अच्छे से हम पानी में उड़द दाल और चावल को मिला लेंगे और भिगोने के लिए तीन से चार घंटे छोड़ देंगे। देखिए, उड़द दाल और चावल अच्छे से भीग चुका है। अब हम उड़द दाल और चावल तीन से चार बार पानी डाल के अच्छे से धो लेंगे। देखिए, मैं यहाँ पे उड़द दाल और चावल को अच्छे से धो लिया हूँ। एक ग्राइंडर जार लिया हूँ, उसमें हम उड़द दाल और चावल को डाल देंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी हम इतना ही डालेंगे जैसे कि उड़द दाल और चावल डूब जाए, उससे ज़्यादा हम पानी नहीं डालेंगे। अब हम ग्राइंडर जार के ढक्कन लगाएँगे और उड़द दाल और चावल को पीस लेते हैं। देखिए, मैं यहाँ पे उड़द दाल और चावल को पीस लिया हूँ। एक स्मूथ batter हमारा तैयार हो गया है। इसको हम बड़े से बर्तन में डाल देते हैं। बचे हुए चावल को हम फिर से ग्राइंडर जार में डाल देंगे और ग्राइंड कर लेते हैं।
बची हुई उड़द दाल और चावल को ग्राइंड कर लिया हूँ। एक स्मूथ batter हमारा तैयार हो चुका है। अब हम इन batter को बड़े से बर्तन में डाल देते हैं।
अब हम बर्तन के ऊपर एक छलनी रख के अच्छे से ठंडा होने के लिए batter को छोड़ देंगे। देखिए, batter हमारा अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे,
चुटकी भर सोडा डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे।
अब हम batter को एक प्लेट से ढक देते हैं और आठ से दस घंटे तक हमें ऐसे ही छोड़ देते हैं। देखिए, batter हमारा अच्छे से फूल चुका है। हमें ऐसे ही batter चाहिए इडली के लिए। Batter को हम साइड में रखते हैं।
इडली बनाने के लिए मैं यहाँ पे इडली स्टैंड लिया हूँ। इडली स्टैंड के अंदर मैं पानी डाल के लिया हूँ। सबसे पहले हम गैस ऑन कर लेंगे और इडली स्टैंड को गैस के ऊपर रख देते हैं। गैस के फ्लेम को हम हाई कर देंगे और पानी को अच्छे से उबाल लेते हैं। पानी में उबाल आ गया है। अब हम ढक्कन निकाल लेते हैं। इडली बनने वाला छाछ को हम इडली स्टैंड के अंदर रख देंगे। ढक्कन लगा के हम इसको दो मिनट अच्छे से गर्म कर लेते हैं। अब हम ढक्कन निकाल के इडली छाछ को हम निकाल लेते हैं। गैस के फ्लेम को हम लो कर देंगे। इडली स्टैंड का हम ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं। अब हम इडली छाछ के अंदर थोड़ा सा तेल या घी लगाएँगे। ऐसे ही अच्छे से हम तेल या घी लगा लेते हैं। अब हम इडली स्टैंड के अंदर इडली छाछ को रख लेते हैं। batter को हम अच्छे से मिलाएँगे। गैस के फ्लेम को हम हाई कर लेते हैं। अब हम थोड़ा थोड़ा batter को इडली छाछ के अंदर डाल देते हैं। इडली स्टैंड के ऊपर ढक्कन लगाएँगे और इडली को 10 मिनट हाई फ्लेम में पकाएँगे। 10 मिनट हो चुका है, अब हम ढक्कन निकालेंगे और एक चाकू के मदद से हम चेक कर लेते हैं इडली हुआ है कि नहीं। हमारा चाकू साफ निकला है, इडली अच्छे से पक चुका है। अब हम इन सारे इडली को बाहर निकाल लेते हैं। देखिए, मैं इडली को बाहर निकाल लिया हूँ। अब हम इडली को थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इडली ठंडा हो चुका है। एक चाकू के मदद से हम किनारे को ऐसे निकाल लेंगे। अब हम इडली को हाथ से ऐसे ही निकाल लेते हैं। देखिए, इडली अच्छे से निकल रहा है। ऐसे ही हम सारे इडली को निकाल लेते हैं। इडली कैसा बना है देखने के लिए हम एक चाकू के मदद से इडली को काट लेते हैं। देखिए, इडली कितना soft और स्पॉन्जी बना है।
इडली के साथ खाने के लिए मैं नारियल और चना दाल की चटनी बना के लिया हूँ। ये चटनी इडली और डोसे के साथ खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अगर आप चटनी बनाने की रेसिपी की वीडियो देखना चाहते हो तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, आप वहां जाके देख सकते हो।
नहीं तो आप मेरे चैनल में विजिट करके भी देख सकते हो। ऐसे ही स्पंजी और soft idli आप घर पे बनाइए, खुद खाइए और सबको खिलाइए। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching.